रिलीज से पहले खिलाडी ने कमाए कितने करोड क्या धमाल किया रवी तेजा ने कैसी होगी ये फिल्म जिहां दोस्तों एक बार फिट से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पॉलीकॉराद स्टूडियोज की इस नई पेशकश में रवी तेजा तेलगु फिल्मों के सुपरस्टार हैं उन्हें मास महराजा के नाम से भी जाना जाता है रवी तेजा की फिल्म खिलाडी 11 फरवरी को हिंदी में रिलीज होने जा रही है फिल्म को लेकर जबर्दस्थ हाइप है और सुपरस्टार इसमें डवल रोल में भी गए, सभी की आंके फटी की फटी रह गई, क्योंकि ऐसा करना हर किसी के बस की बात नहीं, इतना बड़ा रिस्क लेना वो भी किसी के बस की बात नहीं खिलाली फिल्म को लगबग 1600 थेटर्स में रिलीज किया जा रहा है, जो रवी तेजा की अब तक की सबसे बड़ी रिलीज है फिल्म का रन टाइम दो घंटे 34 मिनट का है, ये एक एक एक्शन फिल्म है जिसमें रवी तेजा स्टाइल और कॉमेडी का भी छोंक लगाने वाले हैं खिलाली का प्री रिलीज बिजनेस 24.80 करोड बताया जा रहा है, बताया जा रहा है कि अगर फिल्म 25.50 करोड रुपे कमा लेती, तो उसके बाद जो भी कमाती वो उसका फायदा ही होगा, इस तरह से पूरी मूवी फायदे में जाती नजर आ रही है हिंदी में रिलीज होने वाली खिलाली को लेकर मेगा स्टार रवी तेजाने कहा है, मुझे बेहत खुशी है कि डॉक्टर जैन तिलाल गाड़ा हिंदी भाषी दर्शकों के लिए खिलाली को एक भव्य हिंदी रिलीज देने जा रहे हैं, मुझे वास्तों में उम्मीद है क दर्शक अपना प्यार बरसाएंगे और अपने परिबार और दोस्तों के साथ खिलाडी का अनंद लेंगे खिलाडी को रमिश वर्मान ने डायरेक्ट किया है जबकि फिल्म के प्रडियूसर जैन तिलाल काड़ा है फिल्म में रवी तेजा के अलावा मरनाक्षी चाधरी और टिमबल हयाती भी नज़र आएंगे खिलाली फिल्म में रवी तेजा के करेक्टर का नाम सावी होगा और वही मुकेश स्विशी, होम मिनिस्टर, गुरु सिंगम का रूने भात जज़र आएंगे इस फिल्म में मुल्ली शर्मा भी दिखाई देंगे रवी तेजा की पिछली मुवी क्रैक को लोगों ने खुब पसंद किया था फिल्म के ट्रेलर को देखकर लगता है कि फिल्म में एक्टिंग और थ्रिलर बहुत ही जबरदस्त होने वाली है रवी तेजा अपने इसी अंदास के लिए जाने जाते हैं बाकी आगे की स्टोरी क्या होगी ये तो फिल्म के रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा तो दोस्तों आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं आप अपना जवाब हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं लाइक और शेयर करना बिल्कु न भूलें और देखते रही हमारा चैनल बॉलीक्राद स्टूडियो